आज हम बात करेंगे कि coindcx जो प्लेटफॉर्म है इंडिया का, वहां से आप cryptocurrency कैसे बाय सेल कर सकते हो। रिसेंटली ही Coinswitch के ब्रांड एम्बेसडर बने हैं सर अमिताभ बच्चन जी, और यहाँ पे अब coindcx से आपको अगर cryptocurrency बाय सेल करनी है तो एक बड़ा प्लेटफॉर्म ये बनने वाला है, एक बड़ा प्लेटफॉर्म आने वाले टाइम में बन सकता है। तो आज हम यही बात करेंगे कि coindcx को कैसे यूज़ करना है, कैसे डाउनलोड करना है और वहाँ से आप कैसे cryptocurrency में इन्वेस्टमेंट कर सकते हो, ट्रेडिंग कर सकते हो, बाय सेल कर सकते हो, सब चीज़ें आज बात करेंगे coindcx के बारे में।
आज हम बात करने वाले हैं कि coindcx जो प्लेटफॉर्म है वहाँ से आप कैसे cryptocurrency खरीद सकते हो, कैसे उसको यूज़ करना है, कैसे डाउनलोड करना है। तो हम डायरेक्टली प्ले स्टोर के ऊपर आ गए। यहाँ पे डाउनलोड कैसे करना है सबसे पहली चीज़ वो आपको बता देते हैं। यहाँ पे आपको क्या लिखना है, coindcx, ठीक है, इतना आप लिख दोगे तो यहाँ पे आप coindcx ऐप आ जाएगी, bitcoin and crypto investment app. और यहाँ पे इसकी अगर रेटिंग देखोगे फोर, फोर पर फोर पॉइंट है, मतलब ठीक है, फोर की रेटिंग है और फाइव मिलियन प्लस यहाँ पे डाउनलोड्स हैं। और यहाँ पे ये इंक्रीज़ होने वाली है डाउनलोड, सब चीज़ें आगे बढ़ने वाली हैं क्योंकि सर अमिताभ बच्चन सर जो हैं वो बने हैं ब्रांड एम्बेसडर coindcx के। आज हम coindcx के बारे में बात करेंगे। हमने ऑलरेडी डाउनलोड किया है, इसको यहीं से ओपन कर लेते हैं हम। तो जब हम यहाँ से ओपन करेंगे तो कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलता है। यहाँ पे कुछ जिनका आप टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन कर सकते हो coindcx का, प्राइस अलर्ट सेट कर सकते हो। सबसे पहली चीज़ आपको साइन अप करना पड़ेगा, अपना अकाउंट बनाना पड़ेगा cryptocurrency खरीदने के लिए। यहाँ पे क्लिक करके आप अपना अकाउंट सेटअप कर सकते हो। इसके बाद आपको क्या करना है, अपना केवाईसी कंप्लीट करना है। जो भी सारे स्टेप्स हैं वो बिल्कुल अकाउंट पूरा रेडी कर लोगे तभी आप cryptocurrency खरीद पाओगे, ठीक है। अकाउंट रेडी करने के बाद आपको यहाँ पे नीचे cryptocurrencies दिख रही हैं, ये न्यूली लॉन्च cryptocurrency दिख रही हैं आपको, जो नई नई अभी आई हैं coindcx पे, ठीक है। ये वाली नई नई crypto करेंसीज आई हैं coindcx पे अभी। और जैसे कि आप देखोगे सिविक है, पॉलीमैथ है, पॉलीमैथ का भी यहाँ पे आया भी था, तो मतलब यहाँ पे अभी देखो न्यू लिस्टिंग सिविक की हुई है, पॉलीमैथ की हुई है, तो ये न्यू लिस्टिंग्स हुई हैं अभी रिसेंटली, ठीक है। तो यहाँ पे अब मान लो ये नई लिस्टिंग्स हैं और ये ideal for new investor, bitcoin, Ethereum, जितनी crypto करेंसीज हैं सब आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगी, ठीक है। अब मान लो हमको कोई cryptocurrency खरीदनी है, यहाँ से हम कैसे खरीदेंगे? आप यहाँ पे नीचे सेक्शन देख रहे हो प्राइसेस का, यहाँ पे जाओगे तो यहाँ पे पूरी लिस्ट आपको crypto करेंसीज की मिल जाएगी, जितनी यहाँ पे लिस्ट है coindcx के ऊपर। जैसे बिटकॉइन लिस्ट है, यहाँ पे चार परसेंट बिटकॉइन ऊपर चल रहा है, यर्न फाइनेंस है, इथीरियम है, बिटकॉइन कैश है, Binance कॉइन है, तो काफ़ी लंबी लिस्ट है यहाँ पे, ठीक है। अगर आप देखोगे तो काफ़ी करेंसीज हैं।
तो मान लो इन सब करेंसीज को आपको यहाँ पे ख़रीदना कैसे है, बिट टोरेंट कॉइन भी आपको यहाँ पे मिल जाएगा। कैसे ख़रीदना है यहाँ पे करेंसीज को, तो यहाँ पे करेंसी को ख़रीदने के लिए आपको क्या करना है, जैसे आपको बिटकॉइन ख़रीदना है, चलो मान लेते हैं बिटकॉइन आपको ख़रीदना है, इस पर हम क्लिक करेंगे। अभी हमारा अकाउंट रेडी नहीं है तो पहले हम इस पर चलते हैं, प्राइस और चार्ट देख लेते हैं। यहाँ पे वन आवर का प्राइस आप देखोगे, वन डे का भी आपको देखने को मिल जाएगा, वन वीक का भी आपको देखने को मिल जाएगा, क्या कुछ ग्राफ रहा है पिछले कुछ रीसेंट टाइम में। 24 घंटे की परफॉर्मेंस देखने को मिल जाएगी बिटकॉइन की। बिटकॉइन 24 घंटे में 48 लाख तक गया था हाई, 45 तक लो भी गया था। वन ईयर का इक्यावन लाख है और वन ईयर का लो है 8 लाख, ठीक है। तो यहाँ पे बाय सेल का भी ऑप्शन मिल जाएगा। अकाउंट रेडी कर लोगे तो यहाँ पे आपको आना है, किसी भी cryptocurrency में ऐसे क्लिक करना है, जैसे मैंने बिटकॉइन पे लिया है। यहाँ पे हम बाय पे क्लिक करेंगे। बाय पे क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है, या तो रुपीज़ में आप कर सकते हो, मान लो आपको एक हज़ार रुपये का बिटकॉइन ख़रीदना है तो आपको इतना बिटकॉइन मिलेगा, यहाँ पे आप साइड में देख सकते हो। नहीं तो आपको अमाउंट में ख़रीदना है, थोड़ा सा बिटकॉइन अमाउंट में ख़रीदना चाहते हो तो उसका कितना पैसा बनेगा, मान लो मैं यहाँ पे आ, मैं आपको बताता हूँ, zero point zero zero five seven eight इतना बिटकॉइन अगर हम ख़रीदना चाहते हैं तो यहाँ पे सत्ताईस हज़ार का बन रहा है। पाँच और लगा दें और आठ और लगा दें, तो मतलब जितना आप लगाना चाहते हो, अमाउंट में ख़रीदना चाहते हो तो यहाँ पे अमाउंट में डाल के ख़रीद सकते हो cryptocurrencies. नहीं तो यहाँ रुपीज़ में, मान लो आपके पास दो हज़ार रुपये आपको किसी crypto पे लगाना है तो आप दो हज़ार रुपये यहाँ पे डालो सीधा, और कितना आपको करेंसी मिलेगी, बिटकॉइन आपको इतना मिलेगा दो हज़ार रुपये का। बाय बीटीसी पे आपको क्लिक करना है, यहाँ पे आपको साइन अप करना पड़ेगा, ठीक है। आपका अकाउंट रेडी होगा तो आप इजीली coindcx से ख़रीद पाओगे। यहाँ मेरा अकाउंट यहाँ पे अभी साइन अप दिखा रहा है, इसीलिए मुझे ये शो हो रहा है। आप जब अकाउंट रेडी कर लोगे तो आपका बिल्कुल कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, आप इजीली crypto बाय सेल कर सकते हो। और यहाँ से ख़रीदने के बाद आपको सेल भी यहीं से करना है। मान लो बिटकॉइन आपको सेल करना है, यहीं पे आप आओगे, यहाँ सेल का ऑप्शन है, जितना आपने बिटकॉइन 2000 का ख़रीदा था उतना बिटकॉइन आपको यहाँ पे सेल कर देना है, मतलब अमाउंट डाल देना है जितना आपके पास बिटकॉइन है, यहाँ पे अमाउंट डाल देना है और यहाँ पे जितने रुपीस का है वो डाल सकते हो आप, ठीक है। तो इस तरह आप सेलिंग भी यहीं से ही कर सकते हो। तो ये थी coindcx ऐप, और आने वाले टाइम में यहाँ पे और भी करेंसीज लिस्ट हो सकती है। यहाँ पे आपको माई इन्वेस्टमेंट में आपके सारा पोर्टफोलियो शो होता रहेगा जब आप अकाउंट रेडी कर लोगे तो आप खुद इस ऐप को चेकआउट कर सकते हो, आपको प्ले स्टोर पे मिल जाएगी। काफ़ी चीज़ें हो रही हैं coindcx को लेके, नई नई करेंसीज ऐड हो रही हैं, तो ठीक है। ये थी coindcx ऐप, कैसे cryptocurrency बाय सेल और ट्रेडिंग आप कर सकते हो। आई होप इस वीडियो में आप सब कुछ समझ गए होंगे। अगर आपका फिर भी कोई क्वेश्चन या सवाल है आप पूछ सकते हो। आज की इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।